गतिया में नबालिक बालक के साथ दुश्कृत के बाद हत्या के मामले में कोट ने आरोपी को फांसी की सजा सुनाई है जिसमें विशेश नयाधीश ने आरोपी को अलग-अलग धाराओं में अजीवन कारावास, दस वर्ष का कारावास और साथ साल का शशम कारावास के सजा सुनाई है और आरोपी पर कुल 85,000 रुपे का जुर्माना भी लगाया गया जला अभियोजन अधिकारी के मताबिक मामले में अभी दूसरा आरोपी बाल नयाई खिरासत में अभी चारी बालक के रूप में बंध है जिस पर कारवाई प्रस्तावित है जिसकी जानकारी देते हुए एस्पी ने कोट के फैसले की सरहना की है प्रस्तावित के अधार पे उनके कमरे से बच्चे की चपल बरामास हुए और उनके बताया अंसार बच्चे की लास नहेसे बरामास हुए तो 302, 364 A, 378 उसके साथ दुसकर में भी किया तो उनोंने मानने के बच्चे की बच्ची की सुच्मा अपराप्त हुए थी तदकाल हमने पूटे बहर रखांगा ले थे और बहुत कम समय में हमने इन दोनों अपरादियों को ट्रेस किया था और उसके बात काफी समय थे कि इनोंने गटना को नका रहा भी था लेकिन कड़ी पुष्टा आज के बाद इनोंने पूरी गटना को लासा किया और पुलिस ने जो एविडेंस होते हैं वो कम से कम समय में सीज किया और जो भी विडेंस थे उनको सुरक्षत रखा और उनोंन जो सच्की करसाती और गवाई थी जिससे की थैसला उसका इसमें करीब 20 गवाहों को जिने के अगदर जिनोंने गटना और गटना में जो तभी चरण हैं उनकी पुष्टी करी थी और जिनकी गवाह कराई गते हैं गवाह के अतार पर मारी नहले में आज पासी के ज़रा